आजकल हम सभी की ज़िंदगी भाग दौड़ से भरी हुई है और उसी का ये परिणाम होता है कि हमें कई तरीके की बीमारियां लग जाती हैं। उसी में से एक होती है बोन्स से जुड़ी बीमारियां या हमारी स्पाइन यानी रीढ़ की हड्डी से जुड़ी बीमारियां। और उन्हीं सब पर आज हम चर्चा करने वाले हैं कि कैसे इस लाइफस्टाइल में हम अपने आप को हेल्दी बना सकते हैं। मेरे साथ में आज मौजूद हैं Dr Himanshu Tyagi, जो कि सीनियर कंसल्टेंट ऑर्थोपेडिक हैं और उन्होंने बहुत से ऐसे कारनामे किए हैं जिससे उन्होंने लोगों की रीढ़ की हड्डी ठीक की है और अगर किसी को कोई डिफॉर्मिटी थी उसको ठीक किया है। आज इस सभी पर बातचीत करेंगे। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है India TV पर। सबसे पहले मैं यही जानना चाहूँगी कि आपके पास में कौन सी बीमारी वाले पेशेंट ज़्यादा आते हैं, यानी कि जो भी बोन से जुड़ी बीमारियां हैं उसमें सबसे ज़्यादा कौन आपके पास आते हैं?
नॉर्मली जब हम ऑर्थोपेडिक ओपीडी की बात करते हैं तो हमारे पास 70 परसेंट पेशेंट होते हैं बैक पेन और नी पेन के। बाकी के 30 परसेंट जो पेशेंट्स होते हैं वो जैसे नेक पेन के हुए या elbow pain, frozen shoulder, ankle pain या फिर स्पोर्ट्स इंजरीज, इस तरह के होते हैं। But majority of the patient जो आते हैं वो आते हैं बेसिकली नी पेन, ख़ास तौर से वो जो बड़ी उम्र के लोग हैं जिनको नी अर्थराइटिस है, या बैक पेन वाले जो आजकल हम देख रहे हैं काफ़ी यंग लोग आ रहे हैं because of work from home culture या प्रोलॉन्ग लैपटॉप यूज़ पे जिनका काम रहता है। तो इसलिए आजकल बैक पेन और नी पेन ही हमारे दो मेजर प्रॉब्लम्स हैं जो कि इंडियन पॉपुलेशन को अफेक्ट कर रहे हैं।
घंटों हम लैपटॉप के सामने बैठे हैं, अगर हम ऑफिस में भी हैं तो भी हम घंटों चेयर पे बैठे हैं, जिसकी वजह से बैक में दर्द लोगों को होता रहता है अमूमन, और डॉक्टर के पास भी नहीं जाते। जब वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तब जाते हैं।
तब जाते हैं।
तो ऐसे में वो वार्निंग सिग्नल क्या है हम सभी के लिए जो लोग इस लाइफस्टाइल में हैं?
हम सबसे पहले ये कहते हैं कि अगर किसी को 45 की एज के नीचे परसिस्टेंट बैक पेन रहता है, परसिस्टेंट बैक पेन का मतलब है वो बैक पेन जो डेढ़ महीने से ज़्यादा चल रहा है, इधर ऑन एंड ऑफ रहे या फिर पेन किलर्स लेके ही कंट्रोल हो, then that is a warning signal कि आपको एक बार डॉक्टर को कंसल्ट ज़रूर करना चाहिए। जो नॉर्मल हमारा डेटा रहता है या जो मेडिकल रिकॉर्ड्स हैं वो कहते हैं कि हर इंडिविजुअल को before the age of thirty years दो से तीन बार बैक पेन के एक्यूट एपिसोड्स तो होते हैं, जैसे कभी खेलते हुए हो गया या कभी गिरने से हो गया, so those are exceptions. But अगर किसी को क्रोनिक बैक पेन रह रहा है बिना किसी इंसिडेंस के, ख़ास तौर से उन लोगों में जिनका कि एज ग्रुप हम यंग मान के चल रहे हैं, जैसे 45 के नीचे, अगर उनको क्रोनिक बैक पेन रह रहा है then that should be taken as a warning sign. तो फिर उस सिचुएशन में उसको पेशेंट को ये सोचना चाहिए कि क्या कारण है। जैसे काफ़ी लोग मोटापे की वजह से बैक पेन के शिकार हैं, कुछ लोग प्रोलॉन्ग सिटिंग की वजह से, कुछ लोगों का पोस्चर ख़राब रहता है, भले उनको कम टाइम के लिए बैठना है लेकिन पोस्चर ख़राब है। तो उन सिचुएशंस में भी ऐसा देखा गया है कि यंग एज में ही बैक पेन जो है वो बहुत कॉमन हो जाता है।
सर, चूँकि बैक पेन कॉमन हो जाता है, ऐसे में पोस्चर डिफॉर्मिटी के भी जो दिक्कत है वो लोगों में सामने आती है, चाहे वो सर्वाइकल से जुड़ी हुई हो या स्पॉन्डिलाइटिस की हो। सर, ऐसे में कैसे इससे बचा जाए, कैसे बैठा जाए? एक कोई पोस्चर आप बता सके कि ऐसे हम बैठें या इतने मिनट पे हम वॉक कर लें या इतने मिनट पे हम खड़े हो जाएं।
सबसे पहले हम उनको किस तरह की चेयर यूज़ करनी है या किस तरह का ऑफिस क्रिएट करना है वही सिखाते हैं। जैसे अगर अगर मैं अपनी कुर्सी पे बैठा हूँ तो सबसे पहले उसमें हैंड रेस्ट होनी चाहिए दोनों तरफ, ताकि अगर मुझे प्रोलॉन्ग बैठना है या लैपटॉप पे कुछ टाइप भी करना है तो मेरी एल्बोज सपोर्टेड रहें। सेकेंडली, जो मेरा बैक का एंगल है that should be around 110 degrees. 110 is the best angle जो कि किसी भी बैक बैक का होना चाहिए जब हम कोई चेयर खरीदते हैं। सेकेंड थर्डली, जब हम देखते हैं अगर हमारे फुट सपोर्टेड नहीं है, जैसे अगर अभी तो मेरी इस चेयर की हाइट परफेक्ट है कि मेरे पैर नीचे ज़मीन पर सपोर्टेड है, उसके उसके अलावा जब हमारा बैठने का पोस्चर है, अगर हम आगे ऐसे होके बैठ रहे हैं जब हमारी लोअर बैक सपोर्टेड नहीं है, that also leads to back pain. तो हमारी जो लोअर बैक है वो हमेशा कुर्सी के पीछे के भाग से ऐसे सटी होनी चाहिए। तो अगर वो सटी है, हमारी एल्बो सपोर्टेड है, हमारा जो लैपटॉप है या जो कंप्यूटर है that should be at the level of our eye. जैसे अगर मेरी कंप्यूटर की स्क्रीन जो है वो मेरी आई के लेवल पे नहीं है, मेरे को गर्दन नीचे करके देखना पड़ रहा है या गर्दन ऊपर करके देखना पड़ रहा है, that also puts a lot of pressure on my upper back. उसको एडजस्ट करने के लिए या तो मैं कुर्सी पे आगे स्लाउच करूँगा या फिर पीछे अगर होकर बैठ रहा हूँ तो पीछे होकर बैठूंगा और बैक का सपोर्ट जो है वो छोड़ के फिर मैं आगे की तरफ ऐसे करके टाइप करना शुरू करूँगा। तो अगर मुझे दो तीन घंटे बिना बैक सपोर्ट के बैठना पड़ रहा है जस्ट because मेरे कंप्यूटर की स्क्रीन का लेवल ठीक नहीं है, that leads to back pain. तो ख़ास तौर से जो अभी हमने देखा वर्क फ्रॉम होम कल्चर में या लॉकडाउन में भी काफ़ी लोगों के पास घर में अच्छी ऑफिस स्पेस नहीं थी।
हम्म।
बेसिकली उनके पास घर में लैपटॉप्स थे तो वो सोफे पे बैठ के काम कर रहे हैं या बेड पे टेढ़े होके काम कर रहे हैं। तो हमने लॉकडाउन के बाद या कोविड पीरियड के बाद एकदम से एक सडन राइज देखा है यंग पेशेंट्स में, जो कि बैक पेन या नी पेन या लेग नेक पेन हमारे पास खास तौर से लेके आए। पहले कोविड पीरियड से पहले हम ये देखते थे कि यंग एडल्ट्स जो आते थे वो आते थे बैक पेन ज़्यादा लेके, बट आफ्टर कोविड अब हम देख रहे हैं कि नेक पेन के इंसिडेंसेस बहुत बढ़ रहे हैं। That is probably because of poor posture. जैसे घर पे ऑफिस चेयर नहीं थी, एकदम से लॉकडाउन लग गया, सोफे पे बैठ के काम कर रहे हैं तो उसमें नीचे ऐसे गर्दन करके टाइप कर रहे हैं तो नेक पेन बढ़ गया। तो उस तरह के सिम्टम्स हुए।
क्योंकि डॉक्टर आप नेक पेन की बात कर रहे हैं तो ये जो मोबाइल है ये हमारे साथ अब 24 घंटे रहता है, तो हमारी आ, क्या पोस्चर होना चाहिए? क्योंकि हम अमूमन ऐसे बैठे रहते हैं या कभी ऐसे बैठे हैं या एक फ़ोन इधर से चला रहे हैं, ऐसे चला रहे हैं, तो कैसे बैठे कि फ़ोन जो हमारे हाथ में है तो हमारी नेक इससे बच सके?
ये एक टर्मिनोलॉजी है जिसे कहते हैं हम नेक टेक्स्ट सिंड्रोम। बेसिकली क्या होता है, जैसे अगर मैं अपना मोबाइल यूज़ कर रहा हूँ तो अगर मैं ध्यान नहीं रखूं पोस्चर का तो सबसे पहली चीज़ जो आती है, अगर मैंने एल्बो यहाँ पे सपोर्ट करके रखा है चेयर पे तो मैं अपनी गर्दन झुका के नीचे टाइप करूँगा।
हम्म।
जो स्टडीज़ कहती हैं वो ये कि जब हमारे गर्दन का एंगल 70 डिग्रीज तक नीचे चला जाता है, 70 डिग्रीज तक नीचे जाने से जो प्रेशर है हमारी स्पाइन की इंटरवर्टेब्रल डिस्क पे वो 3 गुना हो जाता है।
हम्म। हम्म।
तो आइडियल इज़ कि अगर हम गर्दन सीधी रख रहे हैं, बट ऐसे करके टाइप करना ऑफ कोर्स बहुत मुश्किल काम है।
जी।
बेस्ट इज़ कि अगर हम गर्दन 30 डिग्रीज तक ही टिल्ट करें और थोड़ी सी कोहनियाँ ऊपर लाके तब टाइप करें।
हम्म।
जब हम बहुत नीचे पोस्चर में जाके करते हैं, जैसे ऐसे करके अगर कुछ लोग टाइप कर रहे होते हैं, जब गर्दन में एकदम एक्यूट बेंड होता है, that is when problem starts to happen, because उस वक्त डिस्क पे इतना प्रेशर आ जाता है कि वो नर्व्स भी दबाने लगते हैं और कुछ लोगों को हाथों में पैरों में सुनपन शुरू हो जाती है।
हम्म।
सो बेस्ट इज़ एल्बोज को थोड़ा ऊपर लाएं, मोबाइल को थोड़ा ऊपर लाएं। 30 degree is the ideal inclination that your neck should have when you are typing.
Sir, जैसे आपने कहा कि जब हम इसको कंटिन्यूस यूज़ में रखते हैं तो ये सुन्न होना शुरू हो जाता है, और ऐसी कौन सी प्रॉब्लम्स आती हैं और इनसे कैसे बचा जा सकता है और साथ ही इलाज क्या है इसका?
जब हम नेक का पोस्चर ठीक नहीं रखते ना, तब ज़्यादातर पेशेंट्स को जो सिम्टम्स आते हैं, it starts with neck pain.
हम्म।
लेकिन जैसे जैसे डिस्क ख़राब होती जाती है नेक की, जो उसमें और सिम्टम्स आते हैं वो आते हैं हाथों पैरों में सुनपन आना। सुनपन आने के भी बहुत कारण होते हैं। जैसे अगर हम मोबाइल की बात करें तो अगर हम कलाई को सीधा रख के मोबाइल पकड़ रहे हैं तो वो काफ़ी तो वो काफ़ी ठीक पोस्चर है जिसमें कि रिस्ट पे प्रेशर नहीं आ रहा।
हम्म। हम्म।
लेकिन कुछ लोगों का ऐसा होता है कि वो कलाई को एक्यूट बेंड करके मोबाइल पकड़ते हैं, जैसे ऐसे पकड़ के पकड़ा, तो जब कलाई बेंड होने लगती है उससे यहाँ पे एक नर्व प्रेस होने लगती है, जिसकी वजह से हाथ में कार्पल टनल सिंड्रोम नाम की बीमारी होती है। या कुछ लोग जैसे मोबाइल पे बात कर रहे हैं, बहुत देर तक एल्बो को ऐसे बेंड करके रखते हैं, किसी ने लंबी बात करी 40 मिनट के करीब की, उससे क्या होता है यहाँ पे एक नर्व होती है वो दबने लग जाती है, तो उससे हाथ में फिर सुनपन भारीपन शुरू हो जाता है।
हम्म।
तो मोबाइल रिलेटेड ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आजकल हम ज़्यादा देख रहे हैं, क्योंकि लॉकडाउन में या पोस्ट कोविड एरा में मोबाइल यूज़ एकदम से बढ़ गया, हर चीज़ टेक्नोलॉजी ड्रिवन हो गई। एक चीज़ और जो बड़ी कॉमनली आजकल हम मोबाइल के साथ में देख रहे हैं उसको कहते हैं स्मार्टफोन थंब। काफ़ी लोगों को आप देखेंगे तो उनको थंब में यहाँ पे पेन शुरू हो जाता है।
हम्म।
This is because of excessive typing. तो ये जो जॉइंट होता है हमारे थंब के बेस का, इसमें अर्थराइटिस शुरू हो जाता है।
हम्म।
पहले हम ये देखा करते थे कि 60 साल के लोगों में या उसके बाद हो रहा है, बट थैंक्स टू स्मार्टफोन ही आजकल 30 साल के लड़के भी हमारे पास आ रहे हैं जिनको यहाँ पे पेन हो रहा है। तो उनको फिर हम हिदायत देते हैं कि या तो वो अपना टाइपिंग कम करें या फ़ोन में जो स्पीच टू टेक्स्ट सॉफ्टवेयर हैं वो इंस्टॉल करें या डिक्टाफोन यूज़ करें, so that they don't have to type for long hours. जो स्टाइलस वाले फ़ोन हैं जिसमें कि पेन आता है, जैसे मेरे फ़ोन में है, तो अगर मुझे कोई चीज़ लंबी लिखनी है कभी तो instead of using my thumb I type it, so this is better. तो मोबाइल रिलेटेड काफ़ी लाइफस्टाइल इश्यूज हो रहे हैं, starting from neck, elbow, wrist, thumb.
ये सारी चीज़ें ऐसी हैं कि we can, if we know कि कैसे इनको अवॉइड करना है तो हम अपनी लाइफ काफ़ी कंफर्टेबल कर सकते हैं। अदरवाइज़ जो दिक्कतें पहले हमें साठ साल के लोगों में आती थी, जैसे थंब का अर्थराइटिस, वो आज हम तीस साल वालों में भी देख रहे हैं। इसी तरह से यहाँ पे जो नर्व दबने का सिम्टम है, जो लोग लंबे समय तक मोबाइल गर्दन पर कान पे लगा के बात करते हैं, वो सिम्टम बड़ा कॉमनली आ रहा है। तो उसमें कभी कभी हमें इस नर्व को अगर बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है तो इसकी सर्जरी भी करनी पड़ रही है।
सर्जरी तक बात पहुंच जा रही है।
Rarely yes, and it is unfortunate कि यंग पेशेंट्स में भी सर्जरी की ज़रूरत पड़ रही है।